नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है प्रसाद जाधव, आपका स्वागत करता हूँ Reviewmaza के एक और एपिसोड में। और आज हम लोग आपके लिए लेके आए हैं ड्यूपॉन्ट टैपटेक प्लस की हाई फ्लो मेम्ब्रेन, जिसको हम लोग यूज़ करने वाले हैं आयोनाइजर के लिए एक बेहतरीन हाई फ्लो सिस्टम बनाने के लिए। तो दोस्तों ध्यान रखिए, हमें water ionizer के लिए एक हाई फ्लो सिस्टम बनाना होता है। तो हमेशा याद रखिए कि हाई फ्लो सिस्टम के लिए हमें high flow reverse osmosis membrane की ज़रूरत होती है, जैसे कि ड्यूपॉन्ट टैपटेक प्लस। तो आज हम लोग दो ड्यूपॉन्ट टैपटेक की मेम्ब्रेन इस्तेमाल करके एक ऐसा सिस्टम बनाएंगे जिससे हम लोग हाई फ्लो दे सकते हैं हमारे water ionizer को और साथ में हमारा वेस्ट water भी रिड्यूस कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं कि हमारे DuPont TapTec plus RO membrane water ionizer के लिए स्पेशली किस प्रकार फायदेमंद रह सकती है। ड्यूपॉन्ट टैपटेक प्लस हमें हाई फ्लो प्योर water देती है, जिसकी वजह से हमें वेस्ट water को रिड्यूस करने का विकल्प मिल जाता है और हम इसे आयोनाइजर्स के प्री ट्रीटमेंट RO system में इस्तेमाल कर सकते हैं। सबसे इम्पॉर्टेंट बात, टैपटेक प्लस जो मेम्ब्रेन्स है सारे के सारे NSF certified membranes है, इसलिए हमें शुद्ध पानी मिलता है। और ड्यूपॉन्ट टैपटेक प्लस आपको आपके पानी के TDS के हिसाब से water का फ्लो देती है। तो जिनके यहाँ पे पानी का रॉ water का TDS कम है उनके लिए ये एक अच्छा ऑप्शन बन जाता है, क्योंकि उनका वेस्ट water बहुत सेव होता है, उनको हाई फ्लो भी मिलता है। और जैसे कि हम सब जानते हैं कि हाई फ्लो बहुत इंपॉर्टेंट होता है हर आयोनाइज़र के लिए। जनरली जितने भी वाटर आयोनाइजर्स हैं उनको अराउंड 150 TDS का पानी की ज़रूरत होती है। तो हम लोग इस मेम्ब्रेन को इस्तेमाल करके जहाँ पे हाई TDS है उसको रिड्यूस करके अप टू 2000 TDS तक ये मेम्ब्रेन को हम लोग इस्तेमाल कर सकते हैं। तो without wasting any time friends, आज हम लोग दो ड्यूपॉन्ट टैपटेक की मेम्ब्रेन को सीरीज में लगा के चेक करेंगे कितना फ्लो देती है और देखेंगे कि क्यों ये एक बेस्ट मेम्ब्रेन है water ionizer के प्री ट्रीटमेंट RO systems के लिए। तो सबसे पहले मैं आपको सेटअप समझा देता हूँ। यहाँ पे हमने एक प्रेशर गेज लगाया हुआ है, यहाँ पे 300 GPD का बूस्टर पंप है और हमने 2.5 एम्पियर का SMPS दिया। यहाँ पे दो हमने मेम्ब्रेन हाउसिंग लगाई है। यहाँ पे हम लोग इस्तेमाल करेंगे DuPont TapTec plus membrane, high flow membrane है ये, हम लोग दो इस्तेमाल करेंगे। दो मेम्ब्रेन्स हम लोग यूज़ करने वाले इसके अंदर। तो अभी यूज़ करने से पहले मैं आपको बता देता हूँ कि ड्यूपॉन्ट टैपटेक प्लस ऐसी मेम्ब्रेन है जो सबसे ज़्यादा फ्लो देती है आपको एज पर your TDS, यानी कि अगर आपका TDS 500 के आसपास है, जैसे कि मेरा TDS है, मेरा TDS काफ़ी कम है, तो आपको आउटपुट जो है ये बहुत अच्छा देती है। तो उसके पहले क्या है, हम लोग इसको ओरिजिनल मेम्ब्रेन को हम लोग स्कैन करेंगे। हमारे पास में ये ड्यूपॉन्ट होम water ऐप है, तो ये आप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं। ये यहाँ पे QR code दिया है, इस QR code को हम लोग यहाँ से स्कैन करेंगे तो ये बता देगी कि ये मेम्ब्रेन जेन्युइन है या नहीं है। तो मतलब 100% जेन्युइन मेम्ब्रेन आपको चाहिए होगी तो आप हमारे स्टोर से, Reviewmaza store से ले सकते हैं। देखिए यहाँ पे ये बोल रहा है TT plus verified original membrane है। तो यहाँ पे हम लोग दूसरी वाली भी मेम्ब्रेन स्कैन कर लेते हैं, तो आप देख सकते हैं दूसरी वाली भी मेम्ब्रेन जेन्युइन मेम्ब्रेन है। तो ये दोनों के दोनों जो है ओरिजिनल मेम्ब्रेन्स है। हम लोग अब इसे इंस्टॉल कर लेते हैं। ये पहला मेम्ब्रेन का रिजेक्ट water है, ये दूसरे मेम्ब्रेन के इन में जा रहा है, ओके, इस प्रकार। और यहाँ से देखिए ये प्योर water है, ये दोनों का प्योर water का क्लबिंग कर दिया हमने, इकट्ठा कर दिया। एक फ्लो रिस्ट्रिक्टर लगाया है 550 का, पहले चेक करेंगे, अगर ज़रूरत पड़ी तो बड़ा भी लगा सकते हैं। तो चलिए हम लोग इसको स्टार्ट करते हैं। 70 PSI तक प्रेशर जा रहा है, यहाँ पे फ्लो भी आना चालू हो चुका है, तो ज़बरदस्त फ्लो है। सो अभी हम लोग देखेंगे कि कितना पानी ये भरता है एक मिनट के अंदर। 2 3 start. 58, 59 and stop. हम लोग देख सकते हैं 650 लीटर पर मिनट, 0.650 लीटर पर मिनट। हमारा 60 मिनट्स होते तो 39 लीटर का फ्लो मिला है। बहुत ही ज़बरदस्त बढ़िया फ्लो मिला है 39 लीटर का।
तो देखा फ्रेंड्स के ड्यूपॉन्ट टैपटेक प्लस के दो RO membrane ने कितना ज़बरदस्त फ्लो दिया है। मतलब ऑलमोस्ट 40 लीटर के आसपास का फ्लो है, 39-38 लीटर्स का। ये बहुत ही बढ़िया है। किसी भी RO system से अगर हम लोग ये फ्लो निकाल सकते हैं और इसे अगर हम लोग प्रेशर टैंक में स्टोर करके या फिर डायरेक्टली भी आयोनाइज़र को देंगे तो भी ये बहुत अच्छा काम कर सकता है। जनरली मैं सजेस्ट करता हूँ कि ये जो पानी है ये आप प्रेशर टैंक में ट्रांसफ़र कर दीजिए, प्रेशर टैंक से आप उसे आयोनाइजर्स को सप्लाई कीजिए। और सबसे मेन बात जो है, हाई फ्लो होने के कारण हमारा वेस्ट water बहुत रिड्यूस हो जाता है। फिर भी हमने दो मेम्ब्रेन को मिला के FR 550 लगाया था।
तो फ्रेंड्स, अगर आपको ड्यूपॉन्ट टैपटेक प्लस की ओरिजिनल मेम्ब्रेन खरीदनी है तो नीचे दिए गए लिंक से खरीद सकते हैं। आपको कोई भी क्वेश्चंस होंगे, कोई भी इंफॉर्मेशन चाहिए होगी तो नीचे व्हाट्सएप नंबर दिया है, उसके ऊपर आप मैसेज कर सकते हैं। आपको ज़रूर मैं हेल्प करने की पूरी पूरी कोशिश करूंगा। आज के लिए बस इतना ही दोस्तों। आपको ये वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताइएगा। अगर आपको मेरा नया डिज़ाइन जो है सिस्टम का अच्छा लगा होगा तो वो भी इन्फॉर्मेशन में ज़रूर बताइएगा। और अगर आपको ऐसा सिस्टम बनाना है तो भी आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं नीचे दिए गए नंबर्स के ऊपर, मैं आपकी पूरी हेल्प करूंगा। Thanks for watching friends, take care, bye bye and जय हिंद।